फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको नायरा स्टाइल की kurti की कटिंग और उसकी स्टिचिंग सिखाने वाला हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैंने प्लेटें डाली हैं, साइड में यहाँ पे स्लिट ओपन है कमर की तरफ से और ये लुप्पी लगाई हुई है। ये है नायरा स्टाइल जो कि इस टाइम काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। तो दोनों साइड में हमारा ये ओपन है और बैक साइड में दोस्तों इसे एडजस्ट करने के लिए हमने पिन लगाई हुई है। मैंने ये बना लिया है और इसके बाद मैं अब आपको बता रहा हूँ। तो बिल्कुल सेम इसी तरीके से आप सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और दोस्तों आप लोग एक चीज़ करते हैं कि आप वीडियो को पूरा नहीं देखते। अगर आप वीडियो को एक बार पूरा देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर कैसे कटिंग करें और कैसे इसकी स्टिचिंग करें, इसमें कितना कपड़ा लगेगा, पूरा ट्यूटोरियल आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। साथ ही अगर कोई ऑनलाइन काम सीखना चाहता है हमसे या पेपर कटिंग्स को मंगवाना चाहता है जिससे कटिंग नहीं आती, इसमें हमारी पैंट, प्लाजो, ब्लाउज हर तरीके की कटिंग आपको मिल जाएगी। तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आपको व्हाट्सएप मैसेज करना है और आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको ये सिखाते हैं। तो दोस्तों ध्यान से देखें, जिस नाप से आपको मैं कटिंग करके बताने वाला हूँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये पूरा मेजरमेंट लिखा है। इस नाप से दोस्तों हम कटिंग आपको बताएंगे। तो ध्यान से देखें, ये जो कपड़ा है मेरे पास, मैंने लिया है ये तीन मीटर कपड़ा और ये है प्लेन फैब्रिक। आप प्रिंटेड या कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास इसके थान है काफ़ी, तो मैंने प्लेन कपड़ा लिया है। इसी पे आपको सिखाऊंगा, निशान वगैरह आपको क्लियर इसी पे नज़र आएंगे। अब देखिए सबसे पहले जो यहाँ पे हमारी लेंथ है वो है 46 इंच। तो तीन मीटर कपड़े में से हम यहाँ पर लेंथ को थोड़ा सा निकालेंगे। तो हमें क्या करना है इसके लिए, जैसे ये अर्ज वाला हिस्सा लिया हमने, आप देखें यहाँ पर अर्ज वाला हिस्सा लिया हमने, इसको हमें इंची टेप की मदद से, ध्यान से देखना, इंची टेप की मदद से ऐसे नापना है। लेकिन अब यहाँ पे बात आती है कि हमें जो चोली बनानी है उसकी लेंथ हम आपको कितनी रखनी है। तो ध्यान से देखें, चोली की लेंथ जो होती है वो यहाँ से आपको लेनी है कि कमर के पास कितनी लेनी है, और नायरा स्टाइल में थोड़ी सी हल्की नीचे होगी, बिल्कुल कमर में नहीं होगी। तो इस साइज़ में जो मैं लेने वाला हूँ आपको दिखाया था, इसके अंदर जो चोली की लेंथ लूँगा मैं लूँगा सोलह इंच। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी लेंथ है टोटल छियालीस इंच, उसमें से सोलह इंच इसमें से माइनस कर देंगे, ठीक है। तो सोलह इंच को माइनस करेंगे इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे आधा इंच रख के अब यहाँ पर आते हैं, लंबाई है दोस्तों हमारी 46 इंच, तो हम 48 पे जो है इसको कटिंग कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर एक जो है निशान लगा लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ। 48 पे निशान लगा लिया। अब 48 पे निशान लगाने के बाद इस हिस्से को ऐसे पकड़ना है और इसको इस तरीके से डबल में फोल्ड कर लेना है, जैसे मैं कर रहा हूँ सेम इसी तरीके से। ये करने के बाद ये वाला जो हिस्सा है दोस्तों, इसको सीधा कटिंग करके उतार लेना है। अब दोस्तों ये हिस्सा तो आपका कटिंग हो गया, इस ये हमारा हो गया नीचे का घेरा। अब ये जो हिस्सा बचा दोस्तों, इसमें से हमें निकालना है चोली की लेंथ और बाजू। अब यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, जो कपड़ा बचा होगा उसमें से सबसे पहले आपको नापना है कि आपकी बाजू की लंबाई निकल जाएगी या नहीं निकलेगी। हमारी बाजू की लंबाई है बीस इंच, तो इंची टेप को हम ऐसे रखेंगे बीस प्लस इसमें ढाई इंच करेंगे साढ़े बाईस, क्योंकि आपको लेंथ भी लेनी है तो एक बाजू ये निकल जाएगी, फिर साढ़े बाईस की एक लेंथ और नापेंगे तो आराम से आप देख सकते हैं यहाँ पर साढ़े बाईस आराम से निकल जाएगी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों जो हमारे पास फैब्रिक होगा इसको हम ऐसे ओपन कर लेंगे, ठीक है। और याद रखना दोस्तों, अगर आपकी इस तरीके से बाजू ना निकले तो फिर आपको आड़े में जो है अपना साइज़ निकालना होगा, ठीक है। और आड़े में से आपको दो कर लिए वो निकाल के अपनी चोली और इस साइड से आपको बाजू निकालनी होगी, ये मैं आपको बता देता हूँ। फिलहाल इसमें मेरी आराम से बाजू हो जाएगी जो नाप मैं आपको बता रहा हूँ। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले दोस्तों जो चेस्ट है उसके हिसाब से हम निशान लगाएंगे। चेस्ट है हमारी यहाँ पर साढ़े अठारह, जो कि हो जाएगी करीब सवा नौ, अंदाजे से साढ़े नौ पर निशान लगा लेते हैं। इसमें प्लस कर लेते हैं हम ढाई इंच, ठीक है। टोटल में कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया बारह। बारह का एक निशान हमारा यहाँ पर आ जाएगा, बारह का एक निशान दोस्तों हम नीचे की तरफ ले लेते हैं, ठीक है। और इस निशान को हमें ऐसे पकड़ना है और इसको काउंटर पे इस तरीके से आगे की तरफ रखना है, जैसे मैं रख रहा हूँ, ध्यान से देखें, इस तरीके से रखना है। और ऐसे रखने के बाद आप चाहे तो इसको इस तरीके से डबल में भी फोल्ड कर सकते हैं, जिससे कि आगे पीछे का पल्ला एक बराबर में कटिंग हो जाएगा। अब देखिए मैं इसको एक बराबर डबल में ऐसे रख रहा हूँ और इसे अच्छी तरीके से प्रेस करके फिर आपको कटिंग बताते हैं। तो यहाँ पे देखिए डबल फोल्ड करके मैंने प्रेस लगा दी। अब यहाँ पर मैं इसको इन सीधे स्केल की मदद से एक निशान ऐसे बना लूँगा, ठीक है। मैं इसी पे कटिंग करूँगा जिससे कपड़ा जो है आपका सीधा हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें जो चोली की लेंथ रखनी है वो रखनी है दोस्तों सोलह इंच, तो हम इसमें एक इंच प्लस कर लेंगे, तकरीबन सत्रह कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से इंची टेप लेके जाना है, सत्रह पे एक निशान यहाँ पे लगा देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें आर्म लेंथ का निशान लगाना है, जो कि इस साइज़ में हम आर्म लेंथ लेंगे साढ़े सात इंच। ये दो निशान लगा के हम स्केल की मदद से इसको सीधा कर लेंगे, देखिए ऐसे, और इधर वाली साइड को ऐसे। ये लेने के बाद यहाँ पे जो हमारा तीरा था दोस्तों वो था चौदह इंच। तो इसका मैं बैक गला जो बनाने जा रहा हूँ दोस्तों, बैक गला मैं इसका बनाऊंगा करीब चार इंच के आसपास, तो मैं चौदह का चौदह का हाफ सात इंच पे कटिंग कर दूंगा, ठीक है। यानी कि मैं बाजू का मार्जिन ऐड नहीं करूँगा, ये थोड़ा फैलेगा, कंप्लीट आ जाएगा। गला बिटौट रख लेते हैं पौने तीन इंच। नीचे की साइड में दोस्तों चौदह का हाफ सात इंच रखेंगे, ठीक है। और इंची टेप रखे रखे आप यहाँ पे एक या सवा इंच कम करके एक निशान लगा लो, ये आपका फ्रंट का निशान लग जाएगा। उसके बाद जो आपकी बस्ट थी वो थी साढ़े अठारह, साढ़े अठारह का हाफ हो गया सवा नौ। कमर दोस्तों थी आपकी यहाँ पर साढ़े सोलह, साढ़े सोलह का हाफ हो गया सवा आठ इंच, ठीक है। इसको हम दोनों निशानों को ऐसे मिलाएंगे और इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब आप यहाँ पे जितना मार्जिन देना चाहते हो उतना मार्जिन से निशान लगा दो। मैं स्केल के बराबर मार्जिन दे देता हूँ। ये निशान कंप्लीट हो गया। अब इधर वाली साइड को हम इस ऊपर वाली साइड से मिला के ऐसे निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ से कंधी को डाउन करेंगे तकरीबन तकरीबन पौना इंच के आसपास। इसको हम ऐसे गले ब्रॉड से मिला देंगे। इसको नीचे वाले निशान पे मिलाना है। ये आपका बिल्कुल वैसे कटेगा जैसे चोली वाला आप कोई भी पीस कटिंग करते हैं। और इसको जो इस तरीके से यहाँ पर गोलाई दे देंगे। आप देख सकते हैं बहुत इजी है, ठीक है। ये गोलाई देने के बाद अब दोस्तों इस साइड से हम इसको पहले ये सीधा कट करेंगे, ठीक है। फिर इस साइड से हम पहले इसको ऐसे कट करेंगे, फिर डाउन में कट करेंगे, फिर इस साइड से हमें इसको इस तरीके से कट करना है और इसको नीचे की तरफ पूरा कटिंग कर लेना है। कटिंग करने के बाद इसको हम अलग कर लेते हैं। और अभी बाजू के बारे में भी आपको समझाऊंगा मैं कोई चीज़। इसको भी हम यहाँ पे कट कर लेंगे, ठीक है। इधर साइड में भी हम यहाँ पे कट लगा लेंगे। अब ये कट करने के बाद ये वाली जो साइड है तकरीबन इसको दोस्तों हमें गोलाई देनी है पौना इंच के आसपास। इस सेंटर की तरफ से आप हल्का सा गोलाई दे दो। जब भी आप कोई ऊपर वाले पार्ट की कटिंग करते हो तो गोलाई देना ज़रूरी होता है। इस तरीके से आपको गोलाई दे देनी है, ठीक है। अब ये गोलाई देने के बाद दोस्तों ऊपर वाले पल्ले को हम हटाएंगे और ये जो फ्रंट का निशान लगाया था इस निशान पे कर लेंगे हम इसकी कटिंग। अब दोस्तों ये देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारा जो है पार्ट कटिंग हो चुका है। अब हम यहाँ पे बाजू की कटिंग करेंगे। तो बाजू कटिंग में यहाँ पे स्किप करूँगा, बस आपको समझा देता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। नॉर्मल बाजू जैसे कटिंग होती है वैसी कटिंग करेंगे। हमारे पास जो कपड़ा बचा था हम इसको जब ऐसे डबल में फोल्ड करेंगे तो आपको ये चीज़ भी नापनी है आपके साइज़ के बाद कि आपका जो आर्मोल है बाजू का वो इस तरीके से निकल जाए। अगर ऐसे नहीं निकलेगा तो आपको फिर आड़ा करके निकालना, इस चीज़ का ध्यान रखें, तभी तीन मीटर में ही आराम से बनेगा। तो चलिए दोस्तों बाजू में बीस इंच की कटिंग कर लेता हूँ, फिर नीचे का हिसाब आपको समझाकर इसको स्टिचिंग करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो है ऊपर की चोली कटिंग हो गई और ये हमने बाजू को कटिंग कर लिया। इसको हम अभी अलग रख लेते हैं और इस जगह पर जो है हमने गरारी से निशान उठा लिया, ठीक है, जिसके मदद से हमें चौक से निशान उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको हम अलग रख लेते हैं। अब देखो दोस्तों ध्यान से देखिए, हमारे पास जो हमने कपड़े को निकाला था, ये हमारे पास कपड़ा है, इसको हम चार तय में फ़ोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। और फोल्ड करने के बाद हम पहले यहाँ देख लेते हैं, अगर ये हिस्सा हमारा बराबर नहीं आ रहा तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो ये जितने भी हिस्से हैं ना इसको हम डबल में इस तरीके से रखेंगे। देखिए तरीका बता दे रहा हूँ आपको मैं, आपको एक बराबर ऐसे सेट करना है इसको, ठीक है।
और यहाँ पे जो है हम प्रेस लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम इस तरीके से प्रेस लगाएंगे और प्रेस लगाने के बाद ये हिस्सा हमारा यहाँ पे बैठ जाएगा और इसी तरीके से हम इसको पूरा अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे। सेट करने का दोस्तों काउंटर पे मैं इसे बिछा लूँगा और आपको ये समझाऊंगा कैसे सेट करा। तो चलिए पहले मैं प्रेस कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान से देखें, यहाँ पर चारों पल्लों को हमने ऐसे रख लिया, एक दो तीन और ये चार। अब इसको मैंने ऐसे रखा और ये ओपन वाली साइड ऊपर रख ली, चाहे आप नीचे रख सकते हो, इससे कोई दिक्कत नहीं है, बंद वाली साइड आपको अपनी तरफ रखनी है। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, सबसे पहले तो हम इसको इस तरीके से सीधा निशान लगा लेते हैं, ठीक है। ये हमने यहाँ पे सीधा निशान दोस्तों लगा लिया। सीधा निशान लगाने के बाद यहाँ पे हमने यहाँ पर 16 इंच की चोली दी है, तो हम 16 इंच का एक निशान ये लगाएंगे, आधा इंच का दबेगा ना, यहाँ पे 16 रखेंगे। लंबाई हमारी 46 इंच, यहाँ पे इंची टेप को लेके आते हैं, 46 पे एक निशान लगा लेते हैं। इस निशान को बिल्कुल सीधा हम कर लेंगे, ठीक है, इस तरीके से। सीधा करने के बाद दोस्तों अब करेंगे हम इसकी कटिंग। तो यहाँ पे देखिए हम पहले इसको सीधा ऐसे कट कर लेते हैं, इसको निकाल लेंगे और यहाँ पे सेंटर में कट लगा लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जितना चौड़ा फोल्ड करना चाहें उस हिसाब से इसको कट कर सकते हैं। और मैंने ऊपर कट इसलिए लगाया, थोड़ा सा मेरे को आइडिया भी रहेगा कि ये ऊपर वाली साइड है। ये कट लगाने का हम ऐसे लेके आएंगे। अगर आपकी किनारी में कोई खिंचाव वगैरह है तो आप किनारी को भी छाट सकते हो, लेकिन मेरी किनारी बिल्कुल सही है तो मैं इसको नहीं छाटूंगा। तो चलिए दोस्तों सब कुछ कटिंग हो गया। अब हम इसके गले वगैरह कटिंग कर लेते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं किस तरीके से आप इसको स्टार्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने फ्रंट नेक और बैक नेक दोनों कटिंग कर लिया। इसको आपको बिल्कुल वैसे बनाना है जैसे अपने हम नॉर्मल नेक को बनाते हैं, क्योंकि वीडियो बड़ी ना हो जाए इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। तो चलिए बना के फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने नेक को बना के कंधी जोड़ दी है, यहाँ पे सेंटर में कट लगा लिया आगे पीछे, और ये निशान को हमने सेम यहाँ पे निशान उठा लिया। अब यहाँ पे आप या तो बंद भी कर सकते हो, अगर आप ये बंद नहीं करना चाहते तो किस तरीके से आप जोड़ेंगे ये आपको मैं बता देता हूँ। तो देखिए अगर आप बंद नहीं करना चाहते तो आप इसको पहले चारों पल्लों को एक बराबर ऐसे रखेंगे और इस जगह पर जो आपका बिल्कुल साइज़ होगा परफेक्ट वहाँ पर एक कट लगा लेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब मैं इसको दोस्तों अलग रख लेता हूँ, उससे पहले आप इसको ऐसे डबल में करें और ये जो कट आपने लगाया है इससे इंची टेप इस तरीके से रख के नापेंगे। दोस्तों ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है आपका 17 इंच। तो यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा दबा लें क्योंकि हमारी कमर थी साढ़े सोलह, तो हमें साढ़े सोलह यहाँ तैयार रखना है। इस चीज़ का खास तौर पे ध्यान रखें वरना नाप आपका बढ़ जाएगा। इसको हम अलग रख लेते हैं। अब दोस्तों जो हमने कटिंग किया था मैं आपको दिखा देता हूँ निशान वाला पल्ला लेके।
ये देखिए दोस्तों, हमने जो कटिंग किया था, ध्यान से देखें, ये ऊपर वाली साइड थी, हमने सेंटर कट लगाया था, ये आप किनारे वाली साइड देख सकते हो, और ये नीचे की साइड है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, उस चीज़ को आप ज़रा ध्यान से देखें। जो हमारी साइड में किनारे वाली साइड है ना, इसको हम ऐसे लेंगे। अगर आपकी किनारी बिल्कुल सही है तो तो आप इसे सिंगल फोल्ड कर लो, अगर किनारी कटिंग कर लेते हो तो डबल फोल्ड ऐसे करना होगा। तो हम इसको क्या करेंगे, सिंगल फोल्ड करके एक सिलाई यहाँ पे लगा लेते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे छोटी सिलाई से एक सिलाई ऐसे लगा रहा हूँ, देखिए, और जैसे मैं आपको बता रहा हूँ आपको बिल्कुल वैसी सिलाई लगानी होगी। ये देखें इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने एक सिलाई लगा ली। अब उसके बाद इसको हम ऐसे घुमाएंगे और इधर वाली साइड से भी इस किनारे को बिल्कुल सेम ऐसे ही फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ हमें आना है। यहाँ पर आने के बाद नीचे हमने जो घेरे में जितना मार्जिन दिया है फोल्ड करने का, इसको भी हम फोल्ड कर देंगे। तो सेम इसी तरीके से हम इसको फोल्ड करके अपने दूसरे पल्ले को भी फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सेंटर में कट लगाया हुआ है हमने, यहाँ से साइड से फोल्ड कर लिया, यहाँ से साइड से फोल्ड कर लिया और नीचे से भी हमने फोल्ड कर लिया। अब इसके बाद हमें इसको इस तरीके से डबल में मिलाना है, वैसे ही जैसे कि हमने यहाँ पर कटिंग किया था। और ये याद रखना, इसके जो चाक है ना, कमर से ओपन होते हैं, तो इसको बिल्कुल इक्वल रखने हैं आपको बराबर। और अब यहाँ पर ऊपर वाली जो साइड है जहाँ से फोल्ड नहीं हुआ, क्योंकि ऐसा कमर में जुड़ेगा, इंची टेप से आपको यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पे एक निशान लगाना है। जैसे मैं लगा रहा हूँ बिल्कुल ऐसे ही आपको निशान दोस्तों लगा लेना है। अब ये निशान हमने क्यों लगाया तो अभी दिखा देते हैं आपको। हम इस पर लगाएंगे एक सिलाई इस जगह पर, देखिए मैं यहाँ पे सिलाई लगाता हूँ और जैसे निशान के बराबर आऊँगा, ये हमारा निशान है वही जो साढ़े पाँच पे हमने लगाया था। आपको क्या करना है, या तो सेम कलर की डोरी बना लें, मैं यहाँ पे डोरी नहीं बना रहा हूँ तो बनी बनाई जो डोरी होती है गोल्डन, इसको ले रहा हूँ। इसको हमने देखिए इतना हिस्सा कटिंग कर रखी है। अब इसको हम ऐसे करके इतनी गैपिंग में जिसमें से ये डोरी आराम से निकल जाए, आगे आएंगे। ये गुम भी लग जाते हैं लेकिन हम इसे गुम नहीं लगा रहे, इसको अब करेंगे पक्का। फिर दोस्तों इसको हम दूसरी डोरी को ऐसे लेंगे, इसको भी हम इस तरीके से रखेंगे थोड़ी गैपिंग में, एक इंच की गैपिंग लेनी तकरीबन, और लेके आना है आगे की तरफ, और यहाँ भी हम इसे पक्का कर देंगे। तीसरा दोस्तों, जब तीसरी आप लगाएंगे तो आपको सेम इसी तरीके से ऐसे लेना है, ठीक है। और ऐसे लेने के बाद आप इसे भी ऐसे पक्का करें, ठीक है, और सेम इसको इस तरीके से लगाते हुए चले जाएं। तो आप देख सकते हैं तीन आपने यहाँ पर इसको लगा दी। अब यहाँ पे सिलाई लगाते हुए आप चाहें तो पूरा घुमाते हुए इस साइड में आए, और जब ऊपर की तरफ आएंगे तो दोस्तों इस साइड में भी आपको तीन लुप्पी लगा लेनी है सेम इसी तरीके से। और इसी तरीके से लगाने के बाद दोस्तों आपका जो बैक पल्ला होगा उसमें भी सेम इसी तरीके से लुप्पी लगा लेंगे।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे लुप्पी आ चुकी हैं और बिल्कुल इक्वल लुप्पी लगी हैं डबल में। मैं इसको ऐसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद ये आपका घेरा कुछ इस तरीके से आएगा। ये वाला जो कट आप देख सकते हैं, ये है सेंटर वाला कट, इस पर निशान लगा लेते हैं। और ये जो ऊपर की चोली है वो आपकी सेंटर कट से आएगी। अब ये जितना भी हिस्सा है ना, इसे हमें कम करके चुन्नटे उन्नटे ऐसे करके डाल के प्लेटें ऐसे एडजस्ट करना है। और ये वाला जो निशान है दोस्तों, ये आपका इधर से इस तरीके से जुड़ेगी, इधर से, और ये वाली साइड आपकी इतनी जुड़ेगी। और ये सारे के सारे जितना भी हिस्सा है आपको प्लेट में एडजस्ट करना है। तो आपको ये चीज़ नाप लेनी है कि आपकी ये कमर कितनी है। तो जैसे हम ये नापते हैं, तो घर का सूट है मेरा, वैसे साढ़े सोलह कमर थी, पौने सत्रह आ रही है, तो मैं यहाँ पर पौने सत्रह में दोस्तों प्लेटें डाल लूँगा, ठीक है। और किस तरीके से प्लेटें डालनी है, बस आपको यहाँ पे ऐसे रखना है, ये निशान है। इस साइड से स्टार्ट करें। मान लीजिए आपने इतनी गैपिंग छोड़ के प्लेट डाल रहे हैं, तो आपको एक गैपिंग लेनी है और इस तरीके से प्लेटें इक्वल इक्वल थोड़ी थोड़ी दूरी पे ऐसे डालते रहना है, ठीक है। लेकिन डालने के बाद आपको ये हिस्सा किनारे से दूसरे किनारे तक जो नापना है वो कमर का नाप होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, ये प्लेट में डाल लेता हूँ, फिर आपको यहाँ पे जोड़ के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे प्लेटें डाल दी हैं, ठीक है। एक प्लेट बिल्कुल परफेक्ट आई, एक को मेरे को दो तीन बार खोलना पड़ा। तो एक साइड ये है, इसको हटा देते हैं। एक ये देख सकते हैं आप, मैंने इस तरीके से प्लेटें डाल दी। ये हमारी सीधी साइड है। अगर आपसे प्लेट डालने में प्रॉब्लम होती हो तो दोस्तों आप यहाँ पे चुन्नटे भी डाल सकते हैं, जैसे सिलाई धागे की लगा के खींच कर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन प्लेट से ज़्यादा फिनिशिंग आती है। अब यहाँ पर हमें इसे जोड़ना है, तो ये वाली साइड को हम ऐसे रखेंगे, तो फ्रंट में इसको जोड़ना है हमें, तो हम किस तरीके से जोड़ेंगे आप देखिए ध्यान से। ये हमारी फ्रंट वाली साइड है, ये सीधी से सीधी साइड है, तो हमें इसको ऐसे लेना है, ऊपर रखेंगे। अब ऊपर रखने के बाद ये कट से हमें इसको ऐसे रखना है और इसको हम इस तरीके से मिलाते हुए, ठीक है, यहाँ पे मिलाते हुए देखिए इस कट पे हमारा ये आ जाएगा और हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। यानी कि यहाँ से स्टार्ट करेंगे सिलाई इस कट से और मिलाते हुए दोस्तों इस कट पे इसे उतार देंगे। सेम हमें दूसरे पल्ले को भी इसी तरीके से जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद यहाँ पे हम ओवरलॉक वगैरह कर लेंगे, फिर उसके बाद मैं आपको इसकी साइड जोड़ के दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप ध्यान से देखें, यहाँ पे हमने ओवरलॉक करके इस पर सिलाई लगा दी। ये मैं आपको सीधा करके दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर इसको कर दिया, ठीक है। अब इसको हमें ऐसे रखना है, ठीक है। रखने के बाद इसको हम डबल में मिलाएंगे, मिलाकर इसको हमें एक बराबर यहाँ पे रखना होगा। देखिए और ऊपर की तरफ से सिलाई लगाते हुए आना है और हमें यहाँ पर उतार देना है। अगर मान लो कल को कमर भी आपको लूज़ करनी है तो यहाँ से हल्की सी प्लेट को खोल के एडजस्ट कर लें और इसको बढ़ा लें। तो कम करनी है तो इसको कम करके कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे सिलाई लगा लें, सेम सिलाई आपको एक यहाँ पर भी लगा लेनी है। इस साइड में दोस्तों हम लगाएंगे डोरी, ये हमने गोल्डन डोरी रखी हुई है, ये गोल्डन डोरी लगाएंगे और उसके बाद चढ़ा देंगे हम बाजू। इसके अंदर मैंने गले बनाने का और बाजू चढ़ाने की वीडियो नहीं दिखा रहा हूँ आपको, तो इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोनों। आपको अगर बाजू चढ़ानी नहीं आती तो आप वहाँ से बाजू चढ़ाना देख सकते हैं, गले बनाने नहीं आते तो गले बनाना देख सकते हैं। तो ये हिस्सा जोड़ने के बाद अब मैं दोस्तों इसकी आपको फाइनल लुक दिखाऊंगा। तो ये सिलाई लगा के आपको इसकी फाइनल लुक दिखाते हैं।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है kurti बन के रेडी हो चुकी है। ऊपर की साइड मैंने प्रेस कर ली है, लेकिन नीचे मैंने यहाँ प्रेस नहीं करी। और आप इसकी लुक देख सकते हो। तो यहाँ पे आप देखेंगे जहाँ से चाक ओपन है कमर वाली साइड से, तो मैंने ये पाँच इंच नीचे करके लगाया था, ठीक है, आधा इंच मार्जिन चला गया था। आप चाहे तो इसे ऊपर भी कर सकते हैं। तो ये आपका कुछ इस तरीके का लुक आएगा इसका, और इसको कहते हैं नायरा स्टाइल। और बैक साइड में दोस्तों यहाँ भी वही चीज़ है, लेकिन मैंने यहाँ पे पिन कर रखी है क्योंकि थोड़ी कमर लूज़ थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, डमी पे आप फिटिंग देखें, और ये इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। इसके नीचे दोस्तों आप प्लाजो पहने, बहुत ही अच्छी लुक आएगी इसकी, और ये मार्केट में इस टाइम काफ़ी ज़्यादा बिक रहे हैं। तो ये नायरा स्टाइल आप इस वीडियो की मदद से बना सकते हैं, और मैंने बताया आपको कि किस तरीके से आप यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ बना सकते हैं, कितना मीटर कपड़ा लगेगा, तो पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में दी है। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही दोस्तों, अगर आप बुटीक ओपन करना चाहते हैं या आपको कटिंग करने में दिक्कत आती है और हमारी पेपर कटिंग मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हो। मिलते हैं दोस्तों आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।